नमस्कार दोस्तो, भोजपूरी फिल्म इंड़स्ट्री में अब बस दो सूपर इस्टार बचे हैं, जो पुराने हैं और लोग प्रिये हैं भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री के फिल्मों की हालत तो इतनी खराब है कि डाइरेक्टर पूरी तरीके से निर्भर है सबसीडी पे अगर मिल गया तो ठीक ठाक पैसा आ जाएगा वरना भोजपूरी के वो डाइरेक्टर बरबाद हो जाएगे यही नहीं सिंगल स्क्रीन सिनेमा जिसमें भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री की फिल्में लगती है वो भी लगातार तोड़े जा रहे हैं और बड़ा बड़ा मल्टिप्लिक्स बनाया जा रहा है जहां पे भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री कभी लगती नहीं है दोस्तों म सवाल तो उठता है न कि आखिर क्या हो गया भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री को आखिर कहां गलती हो गई कहां चूक रह गई और इसको कैसे फिर से रिवाइब किया जा सकता है आए इस वीडियो में एक के एक करके जानने की कोशिस करते हैं कि सारी लाल यादो नहीं चाहते हैं कि कोई यादो समाज में जो है न दूसरा सूपरेश्टार भुचपूरी इंडस्ट्री में आए दोस्तो जीवन में सफल होने के लिए किताब पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है और आपको हमें एक बहुत ही अच्छा बुक रिकमेंड करना चाहेंगे जिसका नाम है सीक्रेट डोर्टो सक्सेस जिसको आप कूकू एफेम पे आडियो बुक सुन सकते हैं यहीं नहीं कूकू एफेम पे आपको मिलेगा तीन हजार से ज्यादा आडियो बुक और एक हजार से ज्यादा content library भी वहां मौझूद है आम तर पर इसके एक साल के सब्सक्रिप्शन की कीमत 399 रुपया है लेकिन आप अगर हमारा code इस्तमाल करते हैं RSM50 तो यह आपको 50% discount में मिल जाएगा जो कीमत हो जाएगी 200 रुपया तो फिर देर किस बात की description में link दिया हुआ जाए और फट से download कर लिजी और मस्त मस्त किताबे सुनिए अब आईए हम अपने वीडियो की तरफ चलते हैं दोस्तों किसी भी काम में जरूरी है experience experience इंसान में जैसे जैसे आता है वैसे वैसे वह काम करके और अपने content को और ज्यादा improve करने की कोशिस करता है जैसे आप यहा इसमें action scene कुछ ऐसे किया जाता था लेकिन अब का action scene पूरा तहलका मचा के रख दिया है इन लोगों ने यहां से सुधार किया और आज इस लेबल तक की फिल्में बना रहे हैं अब यहां पर हम आपको भूजपुरी वर्जन दिखाते हैं यह मनोश्तिवारी जो की पहले वैसे ही मनोश्तिवारी ही बनाते थे लेकिन आज वो ऐसा बनाते हैं लेकिन मनोश्तिवारी कुछ ऐसा काम करते हैं मतलब मनोश्तिवारी भी नेता बन चुके हैं एक्टिंग में लोहा मनवाने वाले रभी किसन आज अपने काबलियत के दम पे बड़े-बड़े साउथ के सूपर स्टारों को टक्कर दे सकते थे लेकिन टक्कर तो देना छोरिए आज किसी भी भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की एक काम के नहीं है ये गोरकपुर के शांसद है और अपना दाओ राजनीतिक में आजमा रहे हैं जुबली इस्टार दिनेस लाल यादो निरफगा ज कि ये सारी फिल्मे जुबली लेज के जाते थे मतलब इनके फिल्मों पे बहुत ज़्यादा व्यूज आता था और इतना व्यूज किसी के फिल्म में पूरे भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में नहीं आया था वो सूपर स्टार थे दिनेस लाल यादो निरफगा लेकिन ज़रा देखिए कि वॉलिवूड साउथ और तमाम जैसे जितने भी इंडस्ट्रियां हैं वहाँ पे एक सूपर स्टार के पास कम से कम 15-20 साल का एक्सपीरियंस तो है लेकिन अगर बात करे भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की तो नए-नए कलाकारों की उम्र जो है वो 20- से 25 साल है मतलब जितना का एक्सपीरियंस लेकि वो लोग बैठे हुए हैं उतने के तो ये लोग खुड हैं तो आप सोच सकते हैं कि ये लोग कितना जादा बड़े जंडे गार सकते हैं और बात करे अगर भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में सबसे काबिल कालाकार की तो मेन मेन कालाकार होते हैं वो कभी नहीं जाते हैं नेतागिरी करने वही लोग जाते हैं नेतागिरी करने जिनका इंडस्ट्री में कोई उतना ज्यादा वैल्यू नहीं रहता है बस नाम रहता है वो लोग नेतागिरी करने जाते हैं और खूब ज्यादा नाम कमाते हैं लेकि तो में आपको बता देख करियर ऑप्षन भोजपूरी के कालाकारों को करियर ऑप्षन भोजपूरी लगता ही नहीं है इसलिए क्योंकि जिसके पास काबलियत होता है भोजपूरी को बदल देने की भोजपूरी में कुछ अच्छा करने की उनको कोई पूश्ता नहीं है क्यों स्टार खूब मेहनत किये हैं लेकिन इस पे व्यूज कितना है चार मिलियन लेकिन अगर आज कोई गाना गाता है धोड़ी जनी छील दो उस पे हज़ारों करोरों लोग कमेंट और परतिकिरिया देते हैं और मिलियन का अकड़ा तो समझिए 500-600 मिलियन का अकड़ा पार कर जात सकता है और फिर से इसको बहुत ही अच्छे लेवल तक ले जाया जा सकता है दोस्तों सबसे पहला और बेश्ट तरीका है भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री के सूपरस्टारों को सबक सिखाना जैसे कोई भी सूपरस्टार हों चाहें वो पवन सिंग हों खेसारी लाल आता है चाहें वो कोई हो तो आप उनको बिल्कुल वोट ना दे उनको ऐसा रियलाइज करा दे कि आप हमारे दिल में रहते हैं और इंडस्ट्री के सान हैं और हम आपको इंडस्ट्री में इतना प्यार दे देंगे कि आपको कोई जरूरत नहीं है नेता बनने की दोस्तों चितने भी बचे हुए बड़े सूपरिस्टार हैं जो की बहुत जादा फिल्मे कर चुके हैं बहुत जादा गाने गा चुके हैं उनको गाना पे थोड़ा कम ध्यान दे के फिल्मों पे सुधार करना चाहिए अब देखिए फिल्में पे सुधार कैसे किया जा सकता है और कै ये बहुत ज़्यादा हो रही है वो किसके वज़ा से डाइडेक्टर प्रोडूसर कहानी और उसमें हीरो के वज़ा से अब अगर भोजपूरी फिल्म इंडस्टरी के लोग साउथ के साथ कोलेबरेशन करते हैं और शाउथ के राइटर से भोजपूरी के स्टोरी लिखवाते हैं और उसको फिर भोजपूरी के राइटर से कनवर्ट करा लेते हैं भोजपूरी गाने उसमें एड करते हैं लेकिन एक्टिंग जो है जितने भी प्रोडक्शन हैं जितने भी सब कुछ हैं वह साउथ के लोग ही आके करेंगे लेकिन फर्क बस इतना रहेगा कि यहां फिल्म रिलीज करने के बाद जब लोगों को पता चल जाएगा कि यह फिल्म में बहुत ज्यादा तगडी होने वाली है बोजपूरी की भी और मोस्ट इंपॉर्टन बात तो यह है कि जनता को समझना चाहिए कि आपको अच्छे कामों को बहुत ज्यादा प्रमोट करने के जरूत है जिससे हो पाये का सक्सेस्फूल भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री